Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 6.1 से क्वेश्चन नंबर 10 करेंगे। Draw a number line and answer the following. एक नंबर लाइन ड्रॉ कीजिए और इन पार्ट्स के जवाब दीजिए। तो सबसे पहले तो आप एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे। नंबर लाइन के ऊपर इक्वल डिस्टेंसेस के ऊपर ऐसे पॉइंट लगाएंगे जैसे मैंने ये पॉइंट लगाए हुए हैं, और कहीं पे आप जीरो लिखेंगे बीच में, और राइट साइड की तरफ नंबर्स लिखे जाएंगे पॉजिटिव, और वन से शुरू होगा, one two three four and so on. इसी तरह से लेफ्ट साइड में नंबर लिखे जाते हैं नेगेटिव के, माइनस के नंबर्स, और वन से ही स्टार्ट होता है, minus one, minus two, minus three, minus four and so on. इस तरह से तो नंबर लाइन बनाई जाती है। अब ए पार्ट का जवाब देते हैं। Which number will we reach, हम कौन से नंबर पर पहुंच जाएंगे। If we move, अगर हम मूव करें four numbers to the right, चार नंबर राइट की तरफ, of minus two, minus two के चार नंबर राइट की तरफ अगर हम मूव करें तो हम कहां पे पहुंच जाएंगे। तो मूव करना शुरू करते हैं। माइनस टू की बात कर रहा है ये, तो पहले तो माइनस टू पे ही पहुंच जाते हैं, ये रहा माइनस टू, और माइनस टू से चार नंबर राइट में मूव करना है, तो एक, दो, तीन और ये चार। देखिए हम पहुंच गए हैं टू पे, तो हमारा आंसर होगा टू। तो यहीं पे लिख देता हूं मैं आंसर, ये टू हो गया ए का आंसर। बी पार्ट पढ़ते हैं। Which number will we reach, हम कौन से नंबर पर पहुंच जाएंगे। If we move, अगर हम मूव करते हैं five numbers to the left of one, one के पांच नंबर लेफ्ट में अगर हम मूव करते हैं, तो पहले तो वन पे ही पहुंचते हैं, ये रहा वन, पॉजिटिव वन है ना, तो पॉजिटिव की बात करना, यहां पे है वन, और पांच नंबर लेफ्ट में चलना है, तो यहां से पांच जंप लेफ्ट में लेंगे, one two three four five, five हो गए, नंबर आ गया है माइनस फोर, तो इसका आंसर होगा माइनस फोर। जब हम वन से पांच नंबर पीछे चले हैं, मीन्स लेफ्ट में चले हैं, तो हम माइनस फोर पे पहुंच गए हैं। सी पार्ट पढ़ते हैं। If we are at minus eight, अगर हम माइनस एट पर हैं, मान लीजिए हम यहां पे हैं, if we are at minus eight on the number line, number line के ऊपर हम माइनस एट पर हैं, in which direction should we move to reach minus thirteen, तो माइनस थर्टीन पे पहुंचने के लिए हमें कौन सी डायरेक्शन में चलना पड़ेगा। डायरेक्शन से मतलब है राइट में चलना पड़ेगा या फिर लेफ्ट में चलना पड़ेगा। लेफ्ट और लेफ्ट और राइट ही यहाँ पे दो डायरेक्शन है नंबर लाइन के ऊपर। तो यहाँ पे तो माइनस एट है और माइनस थर्टीन में देखूंगा तो वो इसके लेफ्ट में पड़ेगा, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व माइनस के नंबर इधर आ रहे हैं ना, और यहाँ पे माइनस थर्टीन है, तो मैं एट पे हूँ और थर्टीन पे पहुंचने के लिए मुझे लेफ्ट में चलना पड़ रहा है, तो इसका जो आंसर होगा ये होगा टू the left.
To the left, यानी कि लेफ्ट में चलना पड़ेगा। डी पार्ट पढ़ते हैं। If we are at minus six on the number line, अगर हम माइनस सिक्स पर हैं नंबर लाइन के ऊपर, लेट सपोज यहां पे है, ये है माइनस सिक्स, तो हम यहां पे हैं। In which direction should we move to reach minus one, तो माइनस वन पे पहुंचने के लिए हमें कौन सी डायरेक्शन में चलना पड़ेगा। अब माइनस सिक्स यहां पे है और माइनस वन देख रहे हो आप यहां पे राइट में है, तो जब माइनस सिक्स से और माइनस वन पे पहुंचना है तो राइट में ही तो चलना पड़ रहा है, क्योंकि राइट में है माइनस वन, तो हमारा आंसर होगा to the right. Last part था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।